नमस्कार दोस्तों, सभी का स्वागत है Chartmojo की नई वीडियो में। आज के सेशन के अंदर गैप अप हुए, गैप अप के बाद सस्टेन नहीं हुआ मार्केट और हमें फॉल देखने मिला, सारे इंडाइसिस के अंदर फॉल देखने मिला। अभी nifty की बात करते हैं, nifty ने फिर भी प्रीवियस डे लो के नियर नहीं पहुंचा। मिड कैप nifty के अंदर ज़्यादा फॉल था, मिड कैप nifty की एक्सपायरी भी थी, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि फॉल प्रीवियस डे के लो पे हम लगभग पहुँच गए मिड कैप nifty पे। अब दोस्तों यहाँ पे nifty पे चलते हैं और लेवल निकालने को एक बार इसके अंदर एनालिसिस करते हैं। यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो एक अब एक ट्रेंड लाइन बनेगी ऑन दी अपसाइड कुछ इस तरीके से। अगर ऊपर market जाता है तो मेरे हिसाब से पच्चीस हज़ार पच्चीस का जो अब ये लेवल है वो इम्पोर्टेंट रहेगा, इसलिए हमने अपनी वीकली वीडियो के अंदर भी twenty five thousand and fifty ये लेवल हमने एक बार नोट किया था कि अगर पच्चीस हज़ार पचास के ऊपर निकलेगा तो मेरे हिसाब से अब नेक्स्ट मूव बनेगी, लेकिन जब तक इसके ऊपर नहीं जाता तो एक बार व्यू जो रहेगा वो माइनर नेगेटिव का ही रहेगा। नीचे के साइड अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर छः सौ का इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनेगा, ट्वेंटी फोर छः सौ से लेके ट्वेंटी फोर पाँच सौ के बैंड का। लेकिन अब अगर कोई एग्रेसिव है तो मेरे हिसाब से जो आज का लो है अगर वो टूटेगा, जो कि नियर आता है ट्वेंटी फोर सिक्स फिफ्टी के, ठीक है, तो ट्वेंटी फोर सिक्स फिफ्टी अगर ब्रीच करे तो एक बार इंट्राडे के अंदर लेवल खुल सकते हैं ट्वेंटी फोर पाँच सौ तक के। तो nifty पे लेवल काफ़ी क्लियर है आने वाले सेशन के लिए, बट बैंक nifty थोड़ा सा स्ट्रेंथ दिखा रहा है। अब ये H D F C bank का अगर हम बात करते हैं तो H D F C bank ने लीड किया और उसने बैंक nifty के फॉल को रोका। अगर H D F C bank नीचे हो जाता तो फिर मार्केट बैंक nifty भी नीचे गिरता और ब्रॉडर मार्केट भी थोड़े और करेक्ट हो जाते। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो एक बार के लिए बैंक nifty इस साइडवेज के अंदर है, एक बार गैप फिल हो सकता है जो एक बार लग रहा था हो जाएगा, लेकिन आज के सेशन में होना होता तो आज के सेशन में बहुत हाई प्रोबेबिलिटी था होने का, पर वो नहीं हुआ। इसका मतलब वापस से बैंक nifty नीचे के साइड पे fifty one thousand two hundred three hundred तक आ सकता है, बट अभी क्लैरिटी जो है वो nifty में है, तो मेरे हिसाब से nifty पे फोकस करना चाहिए लॉन्ग या शॉर्ट साइड। यहाँ पे थोड़ा बहुत ऐसा चॉपीनेस और देखने मिल सकता है। अब मिड कैप nifty का ब्रेकडाउन मिल सकता है यहाँ पे, तो थोड़ा mid cap Nifty broader market weak होते हुए दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं लेवल की तो फिफ्टी सेवन थ्री हंड्रेड का लेवल ब्रीच होगा तो मिड कैप nifty पे सेलिंग प्रेशर बढ़ेगा और कंफर्मेशन जो है वो फिफ्टी सिक्स आठ सौ के नीचे आएगा। तो हमें ये लेवल ध्यान रखने हैं फिफ्टी सेवन थाउजेंड थ्री हंड्रेड। अच्छा, ये जो मिड कैप nifty है ये मिड कैप nifty हंड्रेड इंडेक्स है, जो एक्सपायरी में ट्रेड होता है वो दूसरा इंडेक्स है, पर ओवरऑल लगभग सब सेम ही चलते हैं, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करके। तो fifty seven thousand थ्री हंड्रेड हम नोट कर लेंगे। और ये वाला इसलिए हम यूज़ करते हैं क्योंकि इसके अंदर हंड्रेड सौ स्टॉक का डेटा है तो ज़्यादा स्टॉक रहेगा तो एक ब्रॉडर पार्टिसिपेशन देखने को मिलता है। उसमें तीस स्टॉक का डेटा है जो nifty मिड कैप सेलेक्ट का जो होता है। अब यहाँ पे एक चीज़ है कि ब्रॉडर मार्केट वीक हो रहा है, ठीक है, उसके साथ साथ फॉरेन मार्केट स्ट्रांग हो रहा है, तो ये थोड़ा सा एक कंफ्यूजन वाला साइन रहता है। इस वजह से एग्रेसिव शॉर्ट आई थिंक अभी तक बनते नहीं, लेकिन एफआई की जो सेलिंग देखी गई, जिसके बारे में हमने वीकली वीडियो के अंदर भी बताया था कि अस्सी हज़ार करोड़ प्लस की सेलिंग देखी गई इस महीने, जो कि अभी तक की हाईएस्ट है पैंडमिक या फिर हम 2008 का फाइनेंशियल क्राइसिस देखें तो एक महीने के अंदर क्वांटम जो है वो काफ़ी हाई है। अब इतना हाई क्वांटम के बाद भी फ़िलहाल हम देखते हैं nifty और बाकी के मार्केट तो संभल रहे हैं, लेकिन वीकनेस है मार्केट के अंदर, ब्रॉडर मार्केट के अंदर वीकनेस है। और वो ऐसे पता चलेगा अगर आप और भी डेटा देखोगे कि काफ़ी सारे स्टॉक अपने 200 दिन के मूविंग एवरेज के आसपास पहुंच रहे हैं। और अगर आपको दिखता है कि मार्केट के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक 200 दिन के मूविंग एवरेज पे पहुंच रहे हैं, इसका मतलब सेलिंग प्रेशर बढ़ रहा है और बाउंस पे तुरंत फॉलो अप बाइंग आने का चांसेस कम है, अनटिल अनलेस वहाँ पे कोई न्यूज़ फ्लो है, कोई कोई न्यूज़ है स्टॉक के रिगार्डिंग, कोई सेक्टर के रिगार्डिंग जो उसको एडवांटेज दे। अदरवाइज ब्रॉडर मार्केट के साथ जो काउंटर चलते हैं उनमें एज सच कोई स्ट्रॉन्ग या स्ट्रेंथ नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे डाउ तो स्ट्रॉन्ग है, डाउ आज फिर से नया हाई लगाने की आई थिंक कोशिश करेगा, जो कि रोज़ इसमें नया एक स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस दिखाई दे रही है। अब यूएस के अंदर भी इलेक्शन काफ़ी नज़दीक आ गए, दो ही हफ्ता, दो तीन हफ्ते के अंदर ये क्लियर हो जाएगा वहाँ पे भी। और डॉलर इंडेक्स की बात करूँ तो ये ब्रेकआउट दे रहा है। अब यहाँ पे ये सरप्राइजिंगली यहाँ पे एक अपसाइड मूव आई, साइडवेज हुआ, अब ये फिर ब्रेकआउट दे रहा है बॉन्ड यील्ड, और यहाँ पे डॉलर इंडेक्स भी ऊपर जा रहा है। तो dollar index, bond yield, US के मार्केट सब ऊपर जा रहे हैं, इसका मतलब कुछ ना कुछ, और गोल्ड भी ऊपर जा रहा है। लास्ट टाइम हमने ये देखा था, इसके बाद वॉलेटिलिटी हमको थोड़ी बढ़ते हुए देखी, तो गोल्ड ऊपर जा रहा है, सारे ही मार्केट ऊपर जा रहे हैं। आ, बस हमारे मार्केट के अंदर फिलहाल ये इशू है। अब सेकेंड चीज़ जो हमने वीकली वीडियो के अंदर भी बात की थी कि कंजम्पशन का जो डेटा था वो आ, इंडिया का थोड़ा वीक आया है, और रिजल्ट्स अगर हम देखते हैं तो वो वीक आए हैं। आज अल्ट्राटेक के सीमेंट भी अगर हम देखते हैं तो भी नेट प्रॉफिट के अंदर वहाँ पे फॉल था। आज एक काउंटर भी उसी से मिलता जुलता देखते हैं, टेक्निकली जो लग रहा है, ज़्यादा फंडामेंटली नहीं जाएंगे उसके अंदर, क्योंकि टेक्निकल बेसिस पे लग रहा है कि काउंटर के अंदर एक फॉल आ सकता है। तो आज काफ़ी टाइम बाद हम अब माइनर नेगेटिव है, मतलब न्यूट्रल टू माइनर नेगेटिव हम बोल सकते हैं, लेकिन काउंटर अब दिखना स्टार्ट हो गए हैं जिसके अंदर हम एक ब्रेकडाउन टाइप सिचुएशन देखेंगे।
तो यहाँ पे बॉन्ड यील्ड, डॉलर इंडेक्स और ये सब तो ऊपर थे ही। ब्रेंट का एक थोड़ा ऊपर जाने के चांसेस वाप, वापस बन रहे हैं, क्योंकि अभी वापस से ईरान इसराइल का जो मामला है फिर से वहाँ पे कुछ ना कुछ इशू बन जाता है। तो आई थिंक वापस से एक बार के लिए 74.8 के ऊपर जाएगा तो मेरे हिसाब से फर्दर यहाँ पे अपमूव फिर से स्टार्ट हो जाएगी, देखने मिलेगी। अब दोस्तों गोल्ड सिल्वर पे हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, गोल्ड सिल्वर पे बुलिश है और फाइनली गोल्ड सिल्वर की रैली बनी हुई है। काउंटर पे चलते हैं सीधा और काउंटर पे बात करते हैं। पहला काउंटर जे के सीमेंट, जैसा मैं बता रहा था अल्ट्राटेक सीमेंट के जो नंबर्स आए थे वो उतना प्रॉफिट, अगर प्रॉफिटेबिलिटी देखेंगे तो प्रॉफिट उतना आ, जो एस्टिमेट था उस हिसाब से नहीं बैठे। अब यहाँ पे एक पैटर्न है राइजिंग वेज, उसका ब्रेकडाउन हुआ हुआ है। सेकंड चीज़ जैसा मैं बता रहा था कि दो सौ डेमा के नियर आ गए हैं काफ़ी सारे स्टॉक, आप देख सकते हो यहाँ पे 200 डेमा तोड़ा, लेकिन फिर अटेम्प्ट हो गया रिवर्सल का। लेकिन ये जो पुल बैक है बेसिकली ये वीक पुल बैक है। अगर ये पुल बैक स्ट्रांग होता तो हम वेज पैटर्न के सपोर्ट लाइन तक जाते। तो इससे एक इंडिकेशन मिल रही है कि ये पुल बैक वीक था जो हमें 200 डेमा को तोड़ने के बाद देखने को मिला। अभी इससे एक इंडिकेशन मिलेगा कि सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है और ओवरऑल ब्रॉडर मार्केट में सेलिंग प्रेशर ज़्यादा देखने मिल रहा है, इस वजह से हम सोचेंगे कि ये बिहेवियर देखने मिल रहा है। सेकेंड चीज़ अगर हम नोटिस करेंगे तो जो फॉल की स्टीपनेस है वो थोड़ी ज़्यादा है, हम देख सकते हैं ट्रेंड लाइन लगा के। अगर आप ये एंगल देखोगे जिस हिसाब से ये भाव गिर रहा है उस हिसाब से हमें पता चलेगा कि मोमेंटम भी बना हुआ है, लगभग 50-60 degree kind of a fall यहाँ पे बनी हुई है। अब इम्पॉर्टेंट होगा ब्रेकडाउन के लिए 4160 का लेवल ब्रीच होना, तो लेवल मैं लिख लेता हूँ 4160। ये लेवल अगर निकलेगा तो मेरे हिसाब से यहाँ पे एक ब्रेकडाउन बन सकता है और 4080 जो ये प्रीवियस स्विंग लो है इंट्राडे के अंदर, नेक्स्ट उसके बाद सीधा हम पहुँच जाएंगे लगभग 3900 के आसपास अगर फॉल या ब्रेकडाउन बनता है तो। तो चार्ट के ऊपर जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट एरिया है वहाँ तक इसके दो लेवल ओपन हो जाएंगे। अब दोस्तों यहाँ पे दूसरा जो काउंटर है अगेन सिमिलर स्ट्रक्चर टाइप है, इसको अगर बात करते तो गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट, नेस्ले के भी रिजल्ट उतने कुछ खास नहीं आए थे। बाकी अगर हम बात करें यहाँ पे टाटा कंज्यूमर की, जिसके अंदर आज फिर से रिजल्ट कुछ खास नहीं आए थे। और यहाँ पे एक फ्लैग पैटर्न बनता हुआ आप देखोगे, बेयर फ्लैग स्ट्रक्चर काउंटर 200 डेमा पे सपोर्ट ले रहा है, लेकिन इसके अंदर एक ब्रेकडाउन के चांसेस बन रहे हैं अगर तेरह सौ के नीचे जाएगा, थर्टीन हंड्रेड के नीचे काउंटर जाएगा तो यहाँ पे ब्रेकडाउन के चांसेस बनेंगे। तो तेरह सौ का भाव है, इसको हम नोट कर लेंगे। अगर ब्रेकडाउन होगा तो यहाँ पे फर्दर हमको एक बार मूव देखने मिल जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पे ये एफ एन ओ के काउंटर है, कैश के अंदर इंट्राडे ही काम होता है, लेकिन एफ एन ओ के अंदर काम हो सकता है। सेकेंड चीज़, मार्केट वोलेटाइल है तो थोड़ा बहुत स्प्रेड के थ्रू काम कर सकते हैं, जैसे नेकेड जाने के बदले बेयर स्प्रेड हम बना सकते हैं, वो ज़्यादा एक फ़ायदेमंद होगा। क्योंकि अगर कुछ मार्केट के अंदर कुछ रिवर्सल आ जाता है किसी भी कारण तो शार्प मूव आने के चांसेस है। इतने टाइम से हम देख रहे हैं कि बाहर के मार्केट आउट परफॉर्म कर रहे हैं, हमारे मार्केट अंडर परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन ये सिचुएशन कब तक रहेगी, या फिर बाहर के मार्केट भी गिरना स्टार्ट हो जाए तो फिर उतना शार्प रिवर्सल का ज़्यादा चांसेस कम हो जाएगा। लेकिन क्योंकि बाहर के मार्केट नया हाई बनाते रहते हैं, जर्मनी के मार्केट, यूएस के मार्केट, तो ये रहता है कि अगर बाइंग प्रेशर बना तो शार्प बन सकता है। तो इसलिए दोनों ही काउंटर के अंदर बेयर स्प्रेड के साथ कुछ काम किया जा सकता है। बाकी ये दोनों काउंटर के अलावा और भी काउंटर है जिनमें वीकनेस है, लेकिन फ़िलहाल ये दो काउंटर के ऊपर फोकस करेंगे। ये जो गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट है इसके भी रिजल्ट आएंगे। इसके रिजल्ट की जो डेट है हम देख रहे हैं यहाँ पे चौबीस तारीख के थर्सडे की डेट है, लेकिन मेरे हिसाब से अगर ब्रेकडाउन होगा तो इंपॉर्टेंट लेवल कहाँ मिलेगा दोस्तों। तो अभी तक आपने चार्ट एनालिसिस समझ ही ली है कि प्रीवियस जो रेजिस्टेंस है वो सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। मतलब सीओपी का लेवल क्या आता है इसका निकल के वन टू सेवन एट, तो one two eight zero twenty point नीचे पहला सपोर्ट बनेगा। सेकंड सपोर्ट कहाँ बनेगा, सेकंड सपोर्ट इसका बन जाएगा नीचे के साइड वन टू फाइव जीरो पे। तो ये दो लेवल ओपन अप हो जाएंगे। तो दोस्तों ये दोनों ही काउंटर के ऊपर हम ध्यान रखेंगे। बाकी मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करें, नए हमारे चैनल पे तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Till then take care, I will meet you in the next video.